नेताजी सुभाष चंद्र का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे में कटक, उड़ीसा में हुआ। वह एक मध्यम वर्गीय परिवार से संबंध रखते थे। 1920 में वह उन गिने चुने भारतीयों में से एक थे जिन्होंने आईसीएस परीक्षा उत्तीर्ण की। 1921 में वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्य बने। पुनः उन्नीस सौ उनतालीस त्रिपुरा सेशन कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस भारतीय राष्ट्रीय संग्राम में सबसे अधिक प्रेरणा के स्रोत रहे हैं। यह वह व्यक्ति हैं जिन्होंने कहा था, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। और इस नारे के तुरंत बाद सभी जाति और धर्मों के लोग खून बहाने के लिए आ खड़े हो गए। इतना अधिक वह लोग अपने नेता से प्रेम रखते थे और उनके मन में नेताजी के लिए श्रद्धा थी। उनके पिता जानकीनाथ एक प्रसिद्ध वकील थे और उनकी माता प्रभा देवी धार्मिक थी। सुभाष चंद्र बोस बचपन से ही मेधावी छात्र थे। उन्होंने कलकत्ता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में प्रवेश लिया। कॉलेज में रहते हुए भी वह स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेते रहे, जिसके कारण उन्हें कॉलेज से निकाल दिया।